मैंने आप सबसे पूछा था कि राखी पे कौन सी मिठाई बनाई जाए, तो आप सबकी जो सबसे ज़्यादा डिमांड थी ना वो थी गुलाब जामुन की, और सच में बहुत ज़्यादा अच्छे भी लगते हैं खाने में। तो आज हम एकदम हलवाई स्टाइल, क्या हलवाई से भी बढ़िया एकदम परफेक्ट नाप तोल के साथ मैं इसकी रेसिपी लेके आई हूँ। आप सबने डिमांड की है तो मेरा तो काम है बनाना, और मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा भी लगता है कि आप जो कहें वो चीज़ मैं आपके लिए लेके आऊँ। तो चलिए बनाते हैं, और, और कौन सी रेसिपी बनानी है राखी पे वो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर फीका वाला जो मावा होता है ना वो ले लिया है। फीके मावे से गुलाब जामुन बनाकर तैयार किए जाते हैं। वैसे तो कई प्रकार से अलग-अलग तरीके से गुलाब जामुन बनाए जाते हैं, लेकिन असली जो टेस्ट होता है ना और असली जो तरीका होता है ना गुलाब जामुन बनाने का, वो मावे से ही बनते हैं। यहाँ मैंने 500 ग्राम फीका वाला मावा लिया है और 500 ग्राम मावे के अंदर सवा सौ ग्राम मैदा डाला जाता है। इस बात का ध्यान आप ज़रूर रखें। इसमें थोड़ा सा मेज़रमेंट की ज़रूरत पड़ती है, जिससे हमारे गुलाब जामुन है ना वो एकदम परफेक्ट बनते हैं। इसमें कोई भी गलती नहीं होती है, ना तो ये फटेंगे ना टूटेंगे और ना ही बिखरेंगे, एकदम परफेक्ट बनेंगे। तो आप इस बात का ध्यान ज़रूर रखें। मैंने यहाँ पर 500 ग्राम, अ, मावा लिया है और सवा सौ ग्राम यानी 100 ग्राम और 25 ग्राम यहाँ पर मैदा लिया है। इस बात का ध्यान आप ज़रूर रखें बस, और इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है। तो मैदा मैंने थोड़ा-थोड़ा करके दो बार में डाल दिया है और इसका अच्छे से आटा गूँथ कर तैयार कर लेंगे। जिस तरह हम रोटी का आटा गूँथते हैं ना, बस वैसे ही इसको गूँथ गूँथ के एकदम चिकना कर लेना है। यहाँ पर आपको लगे कि हमारा डो थोड़ा सा टाइट है या थोड़ा सा ऐसे बिखरा बिखरा सा लग रहा है, तो हल्का सा ठंडा दूध लेना है हमें। बिल्कुल जैसे हम किसी पे ऐसे पानी का छींटा लगाते हैं ना, उस तरह से हल्का सा दूध के छींटे लगा लेने हैं जितने आपको ज़रूरत पड़े। मैंने बस छोटे वाले चम्मच से 2 चम्मच के करीब इसमें दूध डाला है, जिससे हमारा बैटर एकदम परफेक्ट हो जाता है। तो इसको मसल मसल के एकदम चिकना कर लेते हैं बिल्कुल आटे की तरह। 4-5 इलायची को मैंने एकदम कूट के ले लिया है। फ्रेश कूटी हुई इलायची का जो स्वाद होता है ना बहुत ही अच्छा होता है। और थे-, थोड़े से केसर के धागे डाले हैं मैंने इसमें, बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। वैसे आप चाशनी बनाएं उसमें भी डाल सकते हैं, लेकिन ये गुलाब जामुन के अंदर रहेंगे केसर के धागे, जिससे कलर, स्वाद और टेस्ट सभी बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। तो ज़रूर थोड़ी सी ऐड करें इसके अंदर और वापस से अच्छे से मसल लें ताकि केसर और इलायची आटे के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाए सारी चीज़ों के साथ। तो बस इसको ढक के हम साइड में रख देते हैं थोड़ी देर के लिए। और इसको ढकने के लिए किसी बर्तन को ही लेना है हमें, कपड़े से नहीं ढकना है। आप कोई भी बाउल या कुछ भी ले सकते हैं, उससे ढक के रख दें। और जब तक वो सेट हो रहा है ना हमारा, जब तक हम इसमें चाशनी बना लेते हैं। तो आधे किलो मावे के लिए 1 किलो की चाशनी बनाई जाती है, इसका भी एक मेज़रमेंट होता है। और यहाँ हमने 1 किलो चीनी ली है और 1 किलो चीनी में 1 किलो पानी डाल देंगे। यहाँ पर चीनी की और पानी की मात्रा बराबर होती है, और इसकी कोई तार नहीं होती, मतलब ये जो चाशनी बनेगी ना इसका कोई हमें तार नहीं बनाना है, बस इसकी चाशनी बनानी है जब तक ये अच्छे से घुल जाए और हल्की सी चिपचिपी हो जाए वहाँ तक ही चलाना है इसे। इस बात का ध्यान आप ज़रूर रखें। तो मैंने आधे किलो मावे के गुलाब जामुन बना रही हूँ ना, तो उसके लिए हमें एक किलो शक्कर की चाशनी बनाकर तैयार करनी है। मैं बार बार सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझाने की कोशिश कर रही हूँ ताकि आप भी अपने घर में बनाएं ना तो एकदम परफेक्ट बने, कोई भी गलती ना हो। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा इसमें दूध डाला है, दो तीन चम्मच के करीब, जिससे क्या होगा चाशनी में जो भी थोड़ी सी गंदगी होती है ना वो ऊपर आ जाती है और उसको हम आराम से निकाल लेते हैं और हमारी चाशनी एकदम साफ़ हो जाती है। दो तीन बूंद के करीब हमने यहाँ पर नींबू का रस डाला था, सिर्फ दो तीन बूंद, इससे ज़्यादा नहीं, वो आपको मैं बताना भूल गई थी। थोड़ा सा जो येलो फूड कलर होता है ना, येलो या ऑरेंज जो भी आपको पसंद हो वो इसमें डाल दीजिए थोड़ा सा, दो तीन चुटकी के करीब, जिससे कलर चाशनी का बहुत ही अच्छा आता है। दो तीन इलायची मैंने लिए जो साबुती मुंह तोड़ के डाल देंगे, मुंह से थोड़ा सा उसको खोल लेंगे और फिर इसमें डाल लेंगे ताकि इसका फ्लेवर अच्छे से आ जाए। और दस से पंद्रह केसर के धागे डाल देते हैं। मुझे पर्सनली केसर बहुत ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैं हर रेसिपी में केसर ज़रूर यूज़ करती हूँ जिसमें केसर की ज़रूरत होती है। आपको नहीं पसंद है तो कोई बात नहीं, लेकिन केसर किसको पसंद नहीं है, सबको पसंद है, क्योंकि उसका कलर और स्वाद एकदम बढ़िया सा होता है। तो चाशनी हमारी बनकर तैयार है, वो हल्की सी चिपचिपी हो गई है, बस वहाँ तक ही हमें पकाना है। और इधर हमारा ये बैटर भी अच्छे से सेट हो गया है, तो वापस एक बार अच्छे से इसको मसल लेते हैं। इसमें कोई भी लम्स नहीं रहने चाहिए और हमारी जो लोई बनाए ना हम, वो फटी फटी नहीं होनी चाहिए। यदि आपको लग रहा है कि हमारा डो थोड़ा सा टाइट है और जो हम गुलाब जामुन बेल रहे हैं ना वो हल्का सा फट रहा है, तो इस स्टेज पर आपको क्या करना है, हल्का सा दूध लेना है और दूध के छींटे लगा के इसको वापस आटा गूँथते हैं ना वैसे इसको गूँथ लेना है। अब इसकी बिल्कुल छोटी छोटी लोई तोड़नी है, बिल्कुल छोटी तोड़नी है, जैसे हम रसगुल्ले बनाते हैं ना, रसगुल्ले की लोई तोड़ते हैं ना, बिल्कुल वैसी ही लोई तोड़ के तैयार करनी है। क्योंकि अभी हम इसको बनाएंगे ना, इसको फ्राई करेंगे तो ये फूलेंगे, फिर इनको हम चाशनी में डालेंगे ना तो ये और फूलेंगे। तो हम पहले से इसकी लोई बड़ी बना देंगे ना तो फिर वो बहुत ज़्यादा बड़े हो जाएंगे, फटने के भी चांस रहते हैं और वो अच्छे भी नहीं बनते हैं, फिर अंदर से कच्चे रहते हैं। तो यहाँ पर हमें इस बात का ध्यान रखना है और बाकी का जो बचा हुआ डो है ना उसको हमें किसी बर्तन से ढक के रखना है, खुला नहीं छोड़ना है। खुला छोड़ेंगे तो इस पर पपड़ी आ जाएगी और इससे हमारे गुलाब जामुन फटने का चांस रहता है। तो ये देखिए एकदम छोटे छोटे गुलाब जामुन बना के तैयार कर लिए हैं। इनको फ्राई करने के लिए यहाँ पर मैंने घी ले लिया है और घी में हम बॉल डाल के देखेंगे एक छोटी सी, तो देखिए बिल्कुल हल्के हल्के बबल्स निकल रहे हैं ना, बस इतना ही गर्म घी चाहिए हमें, इसे तेज़ गर्म नहीं करना है और इससे कम ठंडा भी नहीं रखना है। थोड़ी सी छोटी छोटी बातों का ध्यान रख के बनाएं तो एकदम परफेक्ट बनेंगे, हलवाई से भी अच्छे बनेंगे घर पे। और घर वाले बोलेंगे क्या बाज़ार से लेके आए हो, बाज़ार से नहीं लाए, घर पे बनाए अपने हाथों से और अपनी मेहनत से।
बस गुलाब जामुन डालने के बाद आपको इसे लगातार चलाते जाना है, छोड़ना नहीं है। लेकिन पहले आपको कढ़ाई को इस तरह से हिलाना है, ये हल्के से ऊपर तैर के आने लग जाए ना, उसके बाद इस तरह से आप चम्मच से इसको घुमा सकते हैं। पहले आपको डायरेक्ट चम्मच नहीं डालना है, पहले आपको कढ़ाई को हल्का हल्का घुमाना है ताकि गुलाब जामुन है ना हल्के हल्के अंदर घूमते रहे, वो एक जगह ना टिके। एक जगह टिकते हैं तो क्या होता है कि उस पर जो वो होते हैं ना एक जगह अलग अलग से ऐसे मतलब निशान से बन जाते हैं, तो वो दिखने में अच्छे नहीं दिखते। बाकी इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस वो निशान से हो जाते हैं ना तो दिखने में सुंदर नहीं दिखते हैं बस। तो ये देखिए हमारे एकदम परफेक्ट जो गुलाब जामुन है ना फ्राई हो गए हैं। आपको इनका कलर है ना कितना डार्क चाहिए कितना लाइट चाहिए वो आपके ऊपर है। मैंने ना ज़्यादा डार्क रखे हैं ना ज़्यादा लाइट रखे हैं, एकदम मीडियम साइज़ के जो गुलाब जामुन का कलर होता है ना बिल्कुल वैसा ही रखा है। देख सकते हैं आप। आपको इसे थोड़ा सा डार्क कलर करना चाहते हैं तो थोड़ा सा इसको और मतलब फ्राई कर सकते हैं। और उसके बाद ये चाशनी में डाल देंगे हम, डायरेक्ट घी से निकाल के सीधा चाशनी में ही डालना है हमें इसे। और चाशनी ज़्यादा ठंडी हो गई हो तो हल्की सी उसे गर्म कर सकते हैं। हम अंगुली डाल के चेक कर ले कि हमारी अंगुली है जो चाशनी के अंदर जल नहीं रही है और उससे चाशनी को सहन कर पा रही है। बस इतना ही गर्म चाहिए हमें चाशनी, इससे ज़्यादा नहीं। बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं होनी चाहिए और बहुत ज़्यादा ठंडी भी नहीं होनी चाहिए, इस बात का ध्यान ज़रूर रखना है। और दूसरे भी इसी तरह फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए कितने परफेक्ट हमारे गुलाब जामुन बने हैं। और मैंने आपसे पूछा था सबसे कि है ना राखी पे कौन सी मिठाई बनाए, तो आप सबकी सबसे ज़्यादा डिमांड थी ना गुलाब जामुन की और दूसरे नंबर घेवर की, कि गुलाब जामुन बनाइए और घेवर बनाइए। तो जो सबसे ज़्यादा डिमांड थी ना उस वो रेसिपी मैं पहले बना रही हूँ। तो सारे गुलाब जामुन हमने बना के तैयार कर लिए और इनको लगभग चार से पाँच घंटे के लिए आप चाशनी के अंदर छोड़ दें। तो देखिए ये फूल के डबल हो गए हैं और एकदम रसीले हो गए, इन्होंने एकदम अच्छे से रस पी लिया है। हाथों हाथ गुलाब जामुन नहीं खाए जाते हैं, कम से कम चार पाँच घंटे के लिए इनको चाशनी में छोड़ दिया जाता है, फिर आप इनको सर्व कर सकते हैं। तो अब अलग से थोड़ा सा इनको सजा देते हैं ताकि दिखने में और भी सुंदर दिखे और इनको देख के लग रहा है कि आपने इनको घर पे बनाया। कोई भी बोलेगा घर पे नहीं मार्केट से लेके आए हैं, क्योंकि दिखने में इतने सुंदर है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। और आधे किलो मावे में हमारे इतने सारे गुलाब जामुन बनकर तैयार हो गए हैं कि घर वाले आराम से पेट भर के खाएंगे। और देखिए कितने रसीले, जूसी, दानेदार और एकदम परफेक्ट हमारे गुलाब जामुन बनकर तैयार हुए हैं। देख सकते हैं, ये देखिए है ना एकदम परफेक्ट। लग रही है आपको कि कोई गलती की है मैंने गुलाब जामुन बनाने में, तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। video कैसा लगे कमेंट करके ज़रूर बताना।